सो गाइस, बात करते हैं कि अगर आप लोग अपने फ़ोन में बिज़नेस व्हाट्सअप यूज़ करते हैं और आप लोग अगर अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं बिज़नेस व्हाट्सअप में एंड आप लोग को अगर वेरिफिकेशन का कोड ही रिसीव नहीं हो रहा है आप लोग के सिम कार्ड में, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो यहाँ पे हम अपना जो है बिज़नेस व्हाट्सअप ओपन करते हैं। सो सिंपली आप लोग को यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डाल लेना है। Then second page में आप लोग को जो है आपका ओ टी पी आ जाएगा। अगर ओ टी पी नहीं आता है तो सिंपली आप लोग को करना क्या पड़ेगा, आप लोग को अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे हम ऐप्स पे क्लिक करेंगे। Then आप लोग को थ्री डॉट पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे आएगा परमिशन मैनेजर, इस पे क्लिक करिए। और परमिशन मैनेजर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा एसएमएस का, इस पे क्लिक करिएगा। और एसएमएस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आप लोग का अगर बिज़नेस व्हाट्सअप शो करे तो काफ़ी अच्छी बात है, बट यहाँ पे बिज़नेस व्हाट्सअप आप लोग का शो नहीं कर रहा है। कॉन्टैक्ट पे देख लेते हैं तो का, काफ़ी अच्छी बात रहेगी यहाँ पे। तो यहाँ पे भी शायद से जो है बिज़नेस व्हाट्सअप शो नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पे आ चुका है। तो आप लोग को कॉन्टैक्ट का परमिशन यहाँ से अलाउ कर देना है, या फिर बेस्ट तरीका आप लोग को फिर से ऐप्स पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे हम सर्च करते बिज़नेस व्हाट्सअप, ये आ चुका है। उसके बाद हम क्लिक करेंगे यहाँ पे परमिशंस पे। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कोई भी परमिशन इसका अलाउ नहीं है। तो आप लोगों को कॉल लॉग्स हो गया, जैसे कि आ, हमारा जो मेन व्हाट्सअप रहता है उसमें जो परमिशंस हम अलाउ करके रखते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए हम अपना मेन व्हाट्सअप ओपन करते हैं और मेन व्हाट्सअप में क्या क्या परमिशंस है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे कि camera permission, contact, microphone, storage. तो सेम परमिशन हमें बिज़नेस व्हाट्सअप पे भी सर्च करना है यहाँ पे, तो हम सर्च कर लेते हैं बिज़नेस व्हाट्सअप अपना, और सेम परमिशन यहाँ पे जो रहता है इसका हमें अलाउ करना पड़ेगा, जैसे कैमरा, कॉन्टैक्ट, माइक्रोफोन, स्टोरेज, इन पे क्लिक करिए, माइक्रोफोन पे जैसे भी अलाउ करिए इनको। जैसे ही आप लोग ये परमिशंस को अलाउ करते हैं आप लोग के फ़ोन में ओटीपी यहाँ पे तुरंत में प्राप्त हो जाएगा, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और एक चीज़ ध्यान रखिए कि आप लोग जिस सिम कार्ड से अपना बिजनेस व्हाट्सअप ओपन कर रहे हैं उस सिम में मैसेज पैक भी रहना ज़रूरी है, क्योंकि आजकल क्या हो चुका है कि आप लोग अगर ओटीपी सेंड करते अधिकतर देखिए ऐसे तो नॉर्मली आप लोग को मैसेजेस आ जाएंगे, बट ओटीपी में दिक्कत आती है कि ओटीपी का में क्या होता है कि आप लोग का सिम कार्ड भी चालू रहना चाहिए, सिम कार्ड में मैसेज रहना मतलब कि रिचार्ज रहना चाहिए।
क्योंकि अगर सिम कार्ड में मैसेज पैक नहीं है या फिर रिचार्ज नहीं है तो आप लोग को ओटीपी रिसीव नहीं होगा। तो ये आप लोग को ध्यान देना है और आप लोग का सिम कार्ड चालू रहना चाहिए और ये परमिशंस आप लोग को अलाउ कर लेना है। डेफिनेटली आप लोग की प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। सो I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.